मैं आर्तिवलमिक बट्यगर जिला दमो मध्यपरदेश से और ये है ग्राम नीम खेरा जो ग्राम नीम खेरा बस्ती है वहां की तादा थे लगभख 400 लोग ग्राम नीम खेरा के बार्ड नमबर 9 में जो समस्या है वो भी पानी की है और बार्ड नमबर 8 में जो है वो भी पानी की समस्या है आपके गाउं के कितनी दूरी है यहां से? बहुत दूर है, हम बालबाच चिल्याविती ते नहावी धूबे हो, उन्ना कपड़ा जो गंधा पानी ले जाते हैं, पी बे हो. आपके गाउं में हेंड पंप है? हाँ, काउन नहीं है. बाड़ नंबर कौन सा है? 9. इस समस्या से जूजने के बाद आज संगर्स करकों से जूजने के बाद, करते करते दीपारानी और बसंतरानी भी ही नहीं, इस गाउं के लगभग देड़ सो लोग, वो भी बहुत खुशें, उन्हें पीने के पानी का साधन प्राप्त हुआ है. आप क्या बदला हुआ उस पे? आप जो बदला हुआ हुआ है, हेंट पंप तो हुगया. कहां पे हुआ है? निम खिरी टेगाड़ा पे. यह बदला हुआ है के लगए आपका? काहां के रेने वाले बाड़ नंबर कौन सा है पहले क्या समास्या थी पहले समास्या थी कि ना खराब हतो चलता थो हतो कि कम प्रास तो पालू समस्या की जानकारी भी आपने देव है तो मुझे जानकारी हुए थी के वहाँ पर दो रेंक पर पानी कम आधा था आठाफ पाईप तो उसके लिए मैंने तुरंद में अस्थी यह को कौन कर दिया रहा है तो यहाँ पर जाब जाब एक पाईप कम तो जोडू पाईप और तो अब इसमें क्या किया गया है अब क्या फरक पड़ेगा इसमां कोछ बताएं यहाँ बहुत फड़क पढ़ेगा पहले से यह रभुषभ को मैं बहुत खुश हूँ और सभी ये जनता भी खुश है जहां जहां ये हैंट पॉइप पंप हुए हैं मैं आर्थी वालमीक बटियागर जिलादा मोमध्य पिर्देश से इंडिया अनहाट के लिए मैं झास कूप हुए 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 हैं